Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। न्यू एडवर्टीजमेंट रिलीज हुए हैं, administrative officer scale one officer post है। रिक्रूटमेंट एडवर्टीजमेंट जो रिलीज हुई है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहेगी। परमानेंट जॉब, स्थायी नौकरी रहेगी। और क्योंकि ऑफिसर रैंक है, स्केल वन ऑफिसर है, तो सभी अलाउंसेस वगैरह और मल्टीपल वेरियस बेनिफिट्स मिला के eighty thousand rupees starting initial salary होने वाली है। Eligibility graduation in related stream, तो जिस स्ट्रीम में वैकेंसी उस स्ट्रीम में आपका स्नातक होना चाहिए। अप्लाई फ्रॉम ऑल स्टेट, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार की नौकरी है तो किसी भी स्टेट से किसी भी यूनियन टेरिटरी के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम सेंटर जो है ना ऐसे पोस्ट के लिए all over India exam centres रखे जाते हैं। अब आगे हम डिटेल्स कवर करेंगे कि आ, कौन से ORGANIZATION से, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जॉब तो है लेकिन कोई ORGANIZATION होगी जहाँ से वैकेंसी आई तो कौन से ORGANIZATION से आई हुई है और कौन कौन से स्ट्रीम में कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, टोटल पोस्ट कितनी है, एप्लीकेशन फ़ी। फिलहाल जो एक शॉर्ट नोटिफिकेशन रिलीज हुई है तो शॉर्ट नोटिफिकेशन से ही जो इन्फॉर्मेशन है अवेलेबल वो कवर करेंगे। बाद में डिटेल एडवर्टीजमेंट आने पर बाकी सभी डिटेल्स भी चेक कर लेंगे। इसकी इमेज जो है ना शॉर्ट नोटिफिकेशन की थोड़ी ब्लर है, मतलब थोड़ा धुंधला दिख रहा है, बट मैं आपको रीड करके बता दे, बता देती हूँ पूरी information. The Oriental Insurance Company Limited, wholly owned by Government of India, पूरी तरीके से भारत सरकार के अधीन है। ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड का नाम है। और इसमें online applications are invited for the post of administrative officer scale one in the disciplines of, अब यहाँ पे डिसिप्लिन्स लिखे मतलब कौन कौन अप्लाई कर पाएंगे। अकाउंट्स में है, एक्चुरियल में, engineering, legal and medical officers. तो टोटल हंड्रेड वैकेंसीज हैं। एससी के लिए थर्टीन, एसटी कैंडिडेट्स के लिए सेवन, ओबीसी के लिए ट्वेंटी सेवन, ईडब्ल्यूएस के लिए nine and unreserved category general के लिए फोर्टी फाइव सीट्स हैं टोटल, एंड पीडब्ल्यूबीडी के लिए भी कुछ रिजर्व सीट्स रहेंगे। तो स्ट्रीम वाइज वैकेंसी है, जैसे अकाउंट्स में ट्वेंटी है, एक्चुरियल में फाइव, इंजीनियरिंग में फिफ्टीन, इंजीनियरिंग आईटी में ट्वेंटी, लीगल में ट्वेंटी, मेडिकल में ट्वेंटी। इसका मतलब है कि GRADUATE जो है ना रिलेटेड स्ट्रीम से मांगा जाता है, तो बीकॉम वाले इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अभी तो खैर डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट आएगी तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, बट फिलहाल जितना अब तक होता आया है तो अकाउंट्स में तो बीकॉम वाले इसमें कॉमर्स GRADUATE अप्लाई कर पाएंगे, एक्चुरियल से एक्चुरियल वाले कर पाएंगे, इंजीनियरिंग में बी बी टेक वाले कर पाएंगे अप्लाई, इंजीनियरिंग आईटी में हो सकता है बीएससी आईटी वगैरह को भी ऑप्शन में रखें, लीगल में एलएलबी जिनके है बैचलर इन लॉ है वो अप्लाई करेंगे, और मेडिकल में जो भी रहेगा बी फार्मा भी हो सकता है, अपना एमबीबीएस भी हो सकता है और रिलेटेड स्ट्रीम मेडिकल के हो सकते हैं।
कुछ बैकलॉग की एक दो एक दो वैकेंसीज हैं, उनको भी इंक्लूड कर दिया गया है। टू फिफ्टी रुपीज़ चार्जेस रहेंगे अगर S C S T P W B D candidates हैं या ऑलरेडी ओ आई सी एल के कैंडिडेट्स हैं जो काम कर रहे हैं वहाँ पे। और बाकी जो है सभी कैंडिडेट्स के लिए थाउजेंड रुपीज़ रहेगा प्लस जीएसटी, मतलब लगभग ग्यारह सौ, इलेवन हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड रहेगा। Last date for receiving online application twelfth April. Applications are to be submitted online only from twenty first March, इक्कीस मार्च से बारह अप्रैल तक, मतलब twenty first March two thousand twenty four to twelfth April two thousand twenty four through the U R L. For complete information in this regard please refer to the detailed advertisement in Employment News Rozgar Samachar. अभी जो आएंगे ना, अब जो नेक्स्ट सैटरडे का एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ या हिंदी में रोजगार समाचार है, या फिर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट भी एक बार देख लेते हैं, उस पर अभी आए नहीं है डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट। ये क्या किसी न्यूज़पेपर वगैरह में आता है, जैसे Times of India, Hindustan Times, उससे ये इमेज ली गई है। तो इसकी एक बार ऑफिशियल वेबसाइट भी देख लेते हैं।